दोस्तों, आज मैं लेकर के आई हूँ गेहूँ की आटा की एकदम नई नाश्ता की रेसिपी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा, स्वादिष्ट और क्रिस्पी लगती है और इसे खाने में आपको समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी तीनों का स्वाद मिलेगा और बनाना भी बहुत ही आसान है। आप कभी भी इसे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए झटपट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे पहले आटा गूंथने के लिए मैंने बड़ा सा बाउल लिया है और डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है, चक्की वाला, जो भी हम चपाती बनाते हैं। और थोड़ा सा इसमें डाल देना है अजवाइन क्रश करके हाथों से, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसमें डालना है थोड़ा सा नमक और साथ में डाल देना है मोयन के लिए तेल। तेल या घी जो भी आप यूज करते हैं ले सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को अच्छा से हम मिला लेंगे ताकि आटा में सभी चीज़ें अच्छा से मिल जाए। तो हाथों से इसको मसलते हुए अच्छा से इसको मिला लेंगे। तो हाथों में इस तरह से दबाएंगे तो देख सकते हैं कि जो आटा है ना, इस तरह से पीड़िया की तरह बन जा रही है। इस तरह से आटा को अच्छा से मोयन लगाना है तो हमारी जो नाश्ता बनेगी बहुत खस्ता बनेगी। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा को हम अच्छा से गूँथ कर तैयार कर लेंगे। चपाती जितना हम नरम बनाते हैं, आटा गूँथते हैं, उससे थोड़ा सा इसको सख्त गूँथना है, उतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं गूँथना है। आटा जितना अच्छा से लगाएंगे हमारी जो नाश्ता बनेगी उतना ही अच्छा बनकर तैयार होगी। आटा को अब हम ढक कर रख देंगे, नहीं तो ऊपर से पोपटी की तरह पड़ जाएगी और आटा सूख जाएगी। तो ढककर इसको रख देते हैं। तब तक हम मसाला थोड़ा सा तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है साबुत धनिया एक छोटी चम्मच, और हल्का सा इसको दरदरा कूट लेंगे। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आती है। आप चाहे तो मिक्सिंग जार में भी इसको दरदरा इसको पाउडर बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से कूटने से बहुत बारीक नहीं होगी। यहाँ पर मैंने लिया है लाल मिर्च तीन और पाँच लहसुन की कलियाँ लिया है मैंने छिलकर, और साथ में मैंने लिया है कच्चा मूंगफली का दाना। इन सब चीज़ों को साथ में हम कूट कर तैयार कर लेंगे। तो कुल्हड़ में कूटने से फ्रेंड बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होगी, हल्का दरदरा रहेगी, तो बहुत ही ज़्यादा ये बढ़िया बनकर तैयार होगी। और मूंगफली का दाना डालने से जो हमारी नाश्ता बनेगी ना, काफ़ी ज़्यादा ये क्रिस्पी बनेगी और अंदर से इसका जो फीलिंग है ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो ये जो मसाला है बिल्कुल तैयार है। अब हम चलते हैं आलू लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार उबला हुआ आलू लिया है और ठंडी कर लिया है अच्छा से। अब इसको मैश कर लेंगे। आप चाहे तो हाथों से भी मैश कर सकते हैं या कद्दूकस करके भी ले सकते हैं।
लेकिन मैं चम्मच की मदद से इसको मैश कर ले रही हूँ ताकि ये एकदम बारीक हो जाए, गुठलियाँ ना रहे। अब ये जो मूंगफली का जो मसाला मैंने कूट कर रखा था ना, इसको भी डाल देना है। तो देख सकते हैं दरदरा है, बिल्कुल भी बारीक मैंने नहीं किया है। और साथ में मैंने थोड़ा सा धनिया की पत्ती सूखा हुआ डाला है। आपके पास अगर ताज़ी धनिया की पत्ती है तो ले सकते हैं। और साथ में मैंने नमक डाला है और आधी टीस्पून हल्दी का पाउडर डाला है और थोड़ा सा इसमें मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है और साथ में मैंने थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाला है और बाइंडिंग के लिए मैंने डाला है अरारोट दो चम्मच। तो अगर अरारोट आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप चावल का आटा दो चम्मच ले सकते हैं। इससे क्या होगी, जो आलू में नमी रहती है ना, वो नमी पूरी तरह से सोख लेगी। तो जो अब हम नाश्ता बनाएंगे तो ये नाश्ता आलू जो है ना बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी और बहुत ही अच्छा से बनेगी। मिक्स करते हुए इसको हम आलू को मैश करते हुए इसको अच्छा से मिला लेंगे। तो ये मसाला बहुत चटपटा बनकर तैयार हो गई है और यहाँ पे जो आटा थी देख सकते हैं वो भी सेट हो गई है। और आटा को थोड़ा सा हम चिकना कर लेंगे और चिकना करने के बाद में हम छोटे-छोटे इसको लोइयाँ काट कर तैयार कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े लोइयाँ नहीं इसको काटना है, जितना बड़ा हम चपाती बनाते हैं ना उतना बड़ा लोइयाँ काट कर तैयार कर लेना है। इसके बाद में एक लोई को लेंगे और उसको पेड़ा का शेप दे देंगे इस तरह से। इसके बाद में मैदा या गेहूं का आटा इसके ऊपर लगाएंगे और बेलन से इसको रोटी कितना बड़ा इसको बेल कर तैयार कर लेंगे। तो आप लोग इस बात का ध्यान दीजिएगा कि बहुत ज़्यादा इसको मोटा नहीं रखना है और ना बहुत ज़्यादा इसको बारीक रखना है। जितना पतला हम रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा इसको पतला रखकर बेल कर तैयार करना है, बस इतना। तो अब इसके ऊपर हम आलू का जो मसाला बनाकर रखे हैं, चम्मच की मदद से इसके ऊपर हम पूरी तरह से फैला देंगे। आलू का मसाला आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसके ऊपर लगा सकते हैं। आप चाहे तो इसके ऊपर धनिया की चटनी या टमाटो केचप भी लगा सकते हैं, लेकिन ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसके बाद में फैलाने के बाद बीच में से इसको चाकू की मदद से या पिज़्ज़ा कटर की मदद से इस तरह से कटिंग कर लेना है। बीच से कटिंग करना है, फिर साइड साइड से। अब एक किनारी को पकड़ेंगे और इसको दबाते हुए उंगलियों की मदद से इसको इस तरह से रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसको देख सकते हैं फ्रेंड, हाथों में मैंने इसको इस तरह से प्रेस कर दिया है दबाते हुए, ताकि ये पूरी तरह से सेट हो जाए। तो ऊपर का जो हिस्सा है ना उसको भी हल्का सा उंगलियों से दबा देंगे ताकि ये जो आलू का फीलिंग है बिल्कुल भी ना निकले।
अब इसको हम रख देते हैं प्लेट में और बाकी जो नाश्ता बची हुई है इसको भी बनाकर तैयार कर लेंगे। आप इस बात का ध्यान दीजिएगा कि ये जो रोल आप कर रहे हैं ना तो एकदम टाइट करिएगा, हल्के हाथों से मत करिएगा। अगर हल्के हाथों से करेंगे ना तो नाश्ता खुलने का डर रहेगा, इसलिए इसको दबाकर करिएगा। इस तरीका से मैंने सभी रोल को बनाकर तैयार कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। इसे तलने के लिए मैंने तेल को गरम कर लिया है हाई फ्लेम पे। इसके बाद में मीडियम लो फ्लेम पे कर देना है और एक एक करके कौन जो समोसा मैंने बनाया है तेल में डाल देना है। अब मीडियम लो टू फ्लेम पे इसको पकाना है। तो नीचे जब सिक जाए, सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ जाए, उसके बाद में ऊपर की तरफ इसको पलट देना है और इसको उलटते पलटते चार से पाँच मिनट तक और क्रिस्पी होने तक इसको तेल में तलना है। ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है फ्रेंड, और इसका जो टेस्ट है ना, एक बार आप बनाकर खा लिए तो आप सोचेंगे कि डेली बनाए ये नाश्ता। गेहूँ का आटा का ये नाश्ता है, इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी है और चटपटा और साथ में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। आप इसे खाएंगे तो समोसा, पकौड़ी, कचौड़ी तीनों का स्वाद आएगा। और बनाना भी बहुत ही आसान है, जब मन करे आप झटपट से आप इसको बना सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ गया है और क्रिस्पी हो गया है। उसके बाद में तेल में से छान कर इसको निकाल लेना है। और कलर भी देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आया है और एक भी नाश्ता बिल्कुल भी खुला नहीं है। इस तरीका से बाकी जो नाश्ता बची हुई थी तेल में इसको भी तल लेना है। बहुत आसान है फ्रेंड, आप एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। और जो फ्रेंड फेसबुक पेज पे देख रहे हैं वो फ्रेंड फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर से करिएगा। तो सभी नाश्ता को इस तरह से मैंने बना लिया है और गैस को कर देंगे बंद। अब सर्व करने के लिए इसको एक प्लेट में लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, देखने में कितना सुंदर लग रहा है और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि पूछिए मत। जब मैंने अपने घर में बनाया तो सभी खाने के लिए टूट पड़े थे और साथ में मैंने थोड़ा सा हरी मिर्च को भी तेल में फ्राई कर लिया था। दोस्तों, ये तेल बिल्कुल भी नहीं सोखती है और ये काफ़ी ज़्यादा खस्ता लगती है और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो एक बार आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। आप चाहे तो इसे धनिया की चटनी या टमाटो केचप के साथ आप सर्व कर सकते हैं, चाहे तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा चटपटा और स्वादिष्ट बनी है। तो एक मैं आप लोग को दिखा दे रही तोड़कर भी, तो देख सकते हैं कितना खस्ता है। तो आज की हमारी गेहूं की आटा की नाश्ता की रेसिपी आप लोग को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। ऐसे बहुत सारी रेसिपी का वीडियो देखने के लिए वीडियो के नीचे लिंक आपको मिल जाएगी, वहाँ पे जाके आप बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देख सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्ते।